Hello everyone, welcome to Ravi study I Q G K. आज की वीडियो का टॉपिक है Weekly Current Affairs, जिसमें हम कवर करेंगे February महीने के फर्स्ट वीक के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सभी क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, सर्जियो मतरेला किस देश के फिर से राष्ट्रपति बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा इटली। फ्रेंड, इटली के दोबारा से राष्ट्रपति बने हैं सर्जियो मटरेला। तो आप लोगों से क्वेश्चन ना एक तरीके से ये भी बन सकता है कि इटली के फिर से राष्ट्रपति कौन बने, तो इनका नाम भी आप लोगों को ध्यान रखना है, इनका नाम क्या है। बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। देखिए सर, जो सर्जियो मटरेला हैं ये पहली बार 2015 में राष्ट्रपति बने थे और अब उन्हें फिर से दोबारा सात साल के कार्यकाल के लिए चुन लिया गया है। इटली की बात करें तो इटली जो है यूरोप महाद्वीप में स्थित है। इसकी कैपिटल रोम है, करेंसी है यूरो और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं मारियो द्रागी। तो ये आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी ध्यान रखनी है। क्वेश्चन सेकंड है, टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा राफेल नदाल। फ्रेंड्स देखिए, ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है ये एक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है, जिसमें से सबसे पहला ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में टोटल चार टूर्नामेंट्स आते हैं। सबसे पहला होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। अब राफेल नदाल से आप लोगों को एक बात ये भी ध्यान रखनी है कि इनका देश कौन सा है, ये भी आप लोगों से पूछ सकते हैं। तो ये स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं। वहीं बात करें अगर महिला वर्ग में, तो महिला वर्ग में ये जो खिताब है जीता है एशले बार्टी ने। तो दोनों ध्यान रखेंगे, पुरुष अगर वर्ग में पूछेंगे तो आप लोग का आंसर राफेल नदाल है, और अगर महिला वर्ग में पूछें जो वुमेन सिंगल वाला टाइटल होता है वो एशले बार्टी ने जीता है। इसके अलावा देखिए पुरुष युगल का जो डबल्स का टाइटल है वो जीता है थानासी कोकिनाकिस और निक किर्जियोस। वहीं महिला युगल में जीता है बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा। मिश्रित युगल जो मिक्स्ड डबल में आता है, जिसमें एक फीमेल और एक मेल प्लेयर होता है, तो उसमें जीता है क्रिस्टिलिना मलादनोविक और इवान डोडिक। तो ये आप लोगों को कुछ और भी जो कि यहाँ के विनर रही हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन के, ये भी ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, देखिए किस राज्य की सरकार ने कन्याओं तथा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए पंख अभियान की शुरुआत की है?
Right answer is Madhya Pradesh. Friends, Madhya Pradesh की सरकार ने पंख अभियान की शुरुआत करी। इसका मेन उद्देश्य देखिए क्या है। इसका उद्देश्य है विपत्तिग्रस्त महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना और कौशल उन्नयन प्रशिक्षण कार्यक्रम से जोड़कर स्वयं के साथ साथ अपने परिवार के भरण में भी सहायता करना। तो उनको स्किल वगैरह प्रोवाइड करी जाएंगे, ऐसे प्रोग्राम यहाँ पे चलाए जाएंगे जिससे महिलाएं स्किल सीख सके और अपने साथ अपने परिवार का भी पालन पोषण कर सकें। बात आती है फ्रेंड्स मध्य प्रदेश राज्य की। इसकी स्थापना हुई 1 नवंबर 1956। इसकी राजधानी है भोपाल। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और जो कि बीजेपी पार्टी से हैं, और यहाँ के गवर्नर हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। अगला क्वेश्चन है 31 जनवरी 2022 को राष्ट्रीय महिला आयोग का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? करेक्ट आंसर इज तीसवा। तो थर्टीथ नंबर का जो स्थापना दिवस है वो 31 जनवरी 2022 को मनाया गया है। इस कार्यक्रम का मेन उद्देश्य होता है विभिन्न क्षेत्रों में महिलाओं की उपलब्धि का जश्न मनाना। ये संस्था महिलाओं के लिए संवैधानिक और कानूनी संरक्षण की समीक्षा भी करती है। 2022 में राष्ट्रीय महिला आयोग की जो थीम रही वो इम्पॉर्टेंट है, शी द चेंज मेकर. और इस आयोग की स्थापना की बात करते हैं तो 31 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे को इस आयोग की स्थापना की गई थी। तो याद रखेंगे फ्रेंड्स, इस बार इन्होंने अपना 30वें नंबर का स्थापना दिवस मनाया है। अगला क्वेश्चन है विश्व कुष्ठ रोग दिवस, जिसे बोलते हैं लेप्रोसी डे, ये कब मनाया गया है? तो ये मनाया जा गया है इस बार 30 जनवरी को। देखिए फ्रेंड्स, ये हर साल 30 जनवरी को नहीं होता है। तो बात करते हैं कि इसके बारे में ये कब मनाया जाता है। तो देखिए ये जो रोग है ना, सॉरी विश्व कुष्ठ दिवस है, ये हर साल 30 जनवरी को महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि पर मनाया जाता है। लेकिन एक और बात ध्यान देने वाली बात है कि ये साल के आखिरी रविवार को मनाया जाता है। साल का मतलब हो गया जनवरी महीने का जो आखिरी रविवार होता है उसको ये विश्व स्तर पर इसको मनाया जाता है, तो इसलिए ध्यान रखेंगे। तो इसमें देखिए जो पुराना घातक रोग है ये कुष्ठ, इसके बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने और इस बात की ओर ध्यान देने के लिए मनाया जाता है कि इसकी रोकथाम, इलाज और इसका उपचार किया जा सकता है। बात करते हैं इसकी थीम की, तो इसकी थीम है यूनाइटेड फॉर डिग्निटी। अगला क्वेश्चन है देखिए, किस देश ने मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल हुआंगसोंग 12 का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? राइट आंसर हो जाएगा उत्तर कोरिया। फ्रेंड्स, उत्तर कोरिया के द्वारा ही बैलिस्टिक मिसाइल है, इसका नाम भी ध्यान रखिएगा हुआंगसोंग, इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्पुतिक गुस्तर फेस्टिवल ये कहाँ पे मनाया गया है? राइट आंसर इज लद्दाख। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे जो स्पुतिक गुस्तर फेस्टिवल है ये लद्दाख में मनाया गया। बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो देखिए लद्दाख के जो मठ है, अलग-अलग मठों में ये फेस्टिवल उत्सव मनाया जाता है। तिब्बती भाषा में गुस्तर का मतलब होता है बलिदान। ये त्यौहार दो दिन तक मनाया जाता है जिसमें विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान, समारोह, संगीत और चाम नृत्य किए जाते हैं। क्वेश्चन है अगला, भारत के सबसे बड़े online skill gaming platform games 24/7 rummy circle के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा Hrithik Roshan. Friends question important होते हैं ब्रांड एम्बेसडर के, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन आपका डेफिनेटली पूछा जाता है। तो याद रखेंगे जो भी रिसेंटली एम्बेसडर बनी है तो रमी सर्कल जो एक गेमिंग प्लेटफॉर्म है उसके ब्रांड एम्बेसडर बनी है ऋतिक रोशन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, 150 गांवों को उत्कृष्टता के गांव में बदलने के लिए केंद्र सरकार ने किस देश के साथ समझौता किया? राइट आंसर हो जाएगा इजराइल। तो फ्रेंड्स इजराइल देश के साथ में ये समझौता किया गया है। अब इस समझौते से देखो क्या होगा, जो गांव है वहाँ पे इजराइल देश की जो तकनीकी है उनकी सहायता से इन गांवों को उत्कृष्ट गांव में बदला जाएगा। अब इजराइल देश की बात आती है तो इजराइल एशिया महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी है जेरूसलेम, करेंसी है इजरायली शेकेल, प्रधानमंत्री है नाफ्तली बेनेट, यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है इजाक हर्जोग। इजराइल की संसद का नाम क्या है? तो नेसेट यहाँ की संसद है। इजराइल देश की सबसे लंबी नदी है जॉर्डन। यहाँ की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला का नाम है माउंट हेरमोन। और सबसे ज़्यादा जो यहूदी लोग हैं वो कौन से देश में रहते हैं? तो इजराइल में रहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, फियरलेस गवर्नेंस ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो डॉक्टर किरण बेदी जी के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है जिसका नाम है फियरलेस गवर्नेंस। ये पुदुचेरी की पूर्व उपराज्यपाल हैं और सेवानिवृत्त आईपीएस ऑफिसर हैं, तो इनके द्वारा ही इस बुक को लिखा गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, होंडुरस की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? इसको भी मार्क करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो होंडुरस की बात करते हैं तो पहली महिला राष्ट्रपति बनी है शियोमारा कास्त्रो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बात करें इनके बारे में तो ये देखिए होंडुरस की 56 नंबर की राष्ट्रपति बनी। यह जुआन ऑरलैंडो हर्नांडेस की जगह पर नियुक्त की गई हैं। होंडुरस देश उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी है टेगुसिगल्पा और करेंसी है यहाँ पर जो यहाँ की मुद्रा है लेम्पिरा। राष्ट्रपति का नाम शियोमारो कास्त्रो, ये भी आपको याद रखना है।
इसके बाद है संसद में बजट 2022-23 का किसने पेश किया है? तो याद आपको क्या रखना है देखिए इसमें कि बजट किसके द्वारा पेश किया जाता है? फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा, यानी वित्त मंत्री जी के द्वारा। और इस टाइम पे कौन है? निर्मला सीतारमण जी। तो इनके द्वारा ही बजट पेश किया गया। अब बजट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए। संसद में कितनी बार पेपरलेस बजट को पेश किया गया? इसको मार्क करिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दो बार। 2021 में भी पेपरलेस था, जो कि पहला पेपरलेस बजट आया था, और इस बार भी 2022 में पेपरलेस बजट पेश किया गया। 2022 किस वित्तीय वर्ष के लिए पेश हुआ है? 22-23 के लिए। संविधान में किस अनुच्छेद में बजट शब्द का प्रयोग हुआ? तो याद रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, किसी भी अनुच्छेद में बजट शब्द का यूज़ नहीं किया गया है, उसकी जगह पर वार्षिक वित्तीय विवरण का शब्द का यूज़ किया गया है और इसका जिक्र संविधान के अनुच्छेद 112 में है। लगातार चौथी बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण जी हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क किस राज्य में बनाया जाएगा? Right answer is Jabalpur, Madhya Pradesh में पहला भारत का भूवैज्ञानिक पार्क बनाया जाएगा। इसके बाद है, देश का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न कौन सी आईपीएल टीम बनी है? Right answer is Chennai Super Kings. Friends, Chennai Super King देश की पहली स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न की आईपीएल टीम बन गई है। इंडियन प्रीमियर लीग की सफल टीमों में से एक सीएसके देश का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न बना, जिसकी मार्केट में अगर हम हिस्सेदारी की बात करते हैं तो वो है 76,000 करोड़ रुपए की हो गई है। देखिए यूनिकॉर्न क्या होता है, तो नई कंपनियां या कोई स्टार्टअप है जिनका वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर का हो जाता है तो वो यूनिकॉर्न क्लब का हिस्सा बन जाती हैं। यूनिकॉर्न जो टर्म है इसकी शुरुआत सबसे पहले 2013 में अमेरिकी वेंचर कैपिटलिस्ट एलन ली के द्वारा ली ने इसको सबसे पहले शुरू किया था। इसके बाद है आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, ये किसके द्वारा संसद में पेश किया गया? आंसर हो जाएगा निर्मला सीतारमण जी के द्वारा इसे संसद में पेश किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, बैडमिंटन टूर्नामेंट उड़ीसा ओपन 2022 का खिताब जीतने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय कौन बनी है? Right answer is Unnati Hooda. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों है? क्योंकि ये सबसे कम उम्र की भारतीय बनी है जिन्होंने उड़ीसा ओपन जो ये बैडमिंटन टूर्नामेंट है ये जीता है। वहीं बात करें देखिए पुरुष एकल का इसमें जो खिताब है वो जीता है प्रियांशु रजावत ने। और ये हुआ कहाँ पे था? तो उड़ीसा का ही जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है, इंडोर स्टेडियम, वहाँ पे ये जो कंपटीशन है इसका आयोजन किया गया।
अगला है भारतीय तटरक्षक बल ने 1 फरवरी 2022 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? राइट आंसर हो जाएगा 46 नंबर का स्थापना दिवस मनाया गया इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। अच्छा, इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करें तो 18 अगस्त 1978 में इसकी स्थापना हुई है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके महानिदेशक हैं वी एस पठानिया। इसके बाद है world game athlete of the year पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने? Answer is P R Sreejesh. तो फ्रेंड्स ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी बने हैं जिन्होंने world game athlete of the year पुरस्कार को जीता है। इसके बाद है भारत ओमान की जो जॉइंट मिलिट्री कॉरपोरेशन की दसवीं बैठक है, इसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो फ्रेंड्स इसका जो आयोजन है वो किया गया था नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग यानी world neglected tropical disease day ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है फ्रेंड्स 30 जनवरी को। तो 30 जनवरी 2022 को ये दिन मनाया गया। अच्छा, इस बार की बात करें तो ये तीसरा जो है विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस था और इस दिन जो उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग होते हैं उनके प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए जो ये दिन है वो सेलिब्रेट किया जाता है। और इस बार की जो थीम रही उसका थीम ध्यान रखेंगे, achieving health equity to end the neglect of poverty related diseases. तो ये रही है इस दिवस की इस बार की थीम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है एच ई एंटोनियो कोस्टा ये भी हाल ही में किस देश के फिर से प्रधानमंत्री चुने गए? फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा पुर्तगाल। तो ये पुर्तगाल के फिर से प्रधानमंत्री बने हैं, ये ध्यान रखेंगे। पुर्तगाल की बात करते हैं तो ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है, इसकी राजधानी है लिस्बन, करेंसी है यूरो और प्रधानमंत्री फिर से बन गए हैं एच ई एंटोनियो कोस्टा। राष्ट्रपति हैं यहाँ के मार्सेलो रेबेलो डी सोसा। महान फुटबॉलर जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं ये किस देश से हैं, ये भी पूछ लेते हैं कई बार, तो ये पुर्तगाल से ही है। भारत के खोज करने वाले वास्को डी गामा ये कहाँ के रहने वाले थे? पुर्तगाल के। और टैक्स किस देश की सबसे लंबी नदी है? तो ये पुर्तगाल की सबसे लंबी नदी है। इसके बाद है रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख कौन नियुक्त हुए? Right answer is G A V Reddy. ये डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। अगला है बजट 2022-23 में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने क्रिप्टो करेंसी पर कितना प्रतिशत टैक्स लगाने की घोषणा करी? राइट आंसर हो जाएगा 30% का। तो देखिए जो क्रिप्टो करेंसी है उस पर 30% का जो टैक्स है वो लगाया जाएगा। इसके बाद है थल सेना के उत्तरी कमान के नए कमांडिंग इन चीफ कौन नियुक्त किए गए हैं? तो बात करते हैं अगर हम थल सेना की तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स उपेंद्र द्विवेदी। तो याद रखेंगे उपेंद्र द्विवेदी थल सेना का जो उत्तरी कमान है उसके नए कमांडिंग इन चीफ अपॉइंट किए गए।
अगला है बैडमिंटन टूर्नामेंट उड़ीसा ओपन में पुरुष एकल का जो खिताब है वो किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए किरण जॉर्ज के द्वारा ये जो टाइटल है वो जीता गया। तो ये आपको ध्यान रखना है कि किसने जीता है, किरण जॉर्ज ने जीता। अगला है नागरिकों को बेहतर सेवाएं प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने ए पी सेवा पोर्टल 2.0 को लॉन्च किया? तो ये कौन से राज्य सरकार है? Right answer is Andhra Pradesh की सरकार ने इसे लॉन्च किया है, तो याद रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए एसबीआई ने सौर ऊर्जा परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो कंपनी का नाम क्या है फ्रेंड्स? तो कंपनी का नाम है टाटा पावर सोलर सिस्टम्स। तो एसबीआई ने इनके साथ पार्टनरशिप करी है, बैंक का नाम भी याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद है लखनऊ आईपीएल टीम का नया नाम क्या होगा? तो फ्रेंड्स जो लखनऊ, क्योंकि दो नई टीम्स बनी है, एक लखनऊ बनी है और दूसरी बनी है अहमदाबाद, ये दोनों ध्यान रखेंगे। और लखनऊ टीम का जो नाम होगा वो है लखनऊ सुपर जायंट्स जो है इसका नाम रहेगा। अगला क्वेश्चन है विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये मनाया जाता है 2 फरवरी को। देखिए अगर हम इस दिवस की बात करते हैं सबसे पहले थीम ध्यान रखेंगे, wetland action for people and nature, लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्रभूमि कार्यवाही। 2 फरवरी को ही क्यों ये दिन होता है? क्योंकि 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर में आर्द्रभूमि पर कन्वेंशन को अपनाने की तारीख को चिन्हित करता है। तो इस दिन जो वेटलैंड, जो अब मतलब रामसर कन्वेंशन था ना वो हुआ था और पहली बार 1997 में आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया था। तो इसलिए 2 फरवरी को ही हर साल जो है ये दिन मनाया जाता है। इसके बाद है सेहत योजना के तहत दवाओं की होम डिलीवरी किस मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है? तो मंत्रालय का नाम क्या है? रक्षा मंत्रालय, जो कि किसके पास है? राजनाथ सिंह जी के पास है। तो याद रखेंगे इनके द्वारा ही सेहत योजनाओं के तहत दवाओं की होम डिलीवरी शुरू करी गई। इसके बाद है देखिए अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एंड सूचना टेक्नोलॉजी संस्थान के नए महानिदेशक कौन बनी हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा मदन मोहन त्रिपाठी। अगला क्वेश्चन है विश्व की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली flying boat the Jet Zero, इसको द जेट ज़ीरो एमिशन को नाम दिया गया है, ये कहाँ पर लॉन्च किया जाएगा? तो right answer is Dubai, UAE में इसे लॉन्च किया जाएगा। और ये पहली ऐसी होगी जो कि फ्लाइंग बोट, मतलब एक तरीके से आपके लो हाइड्रोजन से चलेगी और इसमें 8 से लेके 12 यात्रियों को ले जाने की भी क्षमता रहेगी। अगला है 2 फरवरी 2022 को विश्व आर्द्रभूमि दिवस पर भारत के किन दो वन्यजीव अभ्यारण्य को रामसर साइट्स में शामिल किया गया है? मार्क करेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर इज खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि गुजरात में है, दूसरा है बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो आपका right answer is option number C.
अब बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो देखिए जो खिजड़िया है ना, ये गुजरात का जामनगर जिला है, वहाँ पर ये है, और दूसरा है बखीरा जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो अब इन दोनों को मिलाकर टोटल रामसर साइट कितनी हो गई है भारत में? 49 हो गई हैं। और याद रखेंगे यूपी में सबसे ज़्यादा रामसर साइट हैं और यूपी के बखीरा को मिलाकर टोटल 10 रामसर साइट हो गई हैं यूपी में। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला है डीआरडीओ की रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला के नए निदेशक कौन बने? आंसर इज श्रीनिवास मूर्ति जी को अपॉइंट किया गया। इसके बाद है केंद्रीय बजट 2022-23 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने अगले तीन वर्षों में कितनी वंदे भारत ट्रेन विकसित करने का ऐलान किया है? तो राइट आंसर इज 400। तो 400 वंदे भारत जो ट्रेन है उन्हें विकसित करने का ऐलान किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय नौसेना ने स्कॉर्पियन पनडुब्बी वागीर का परीक्षण शुरू किया है। इस पनडुब्बी का निर्माण किसने किया? Right answer is Mazagon Dock Ship Builders Limited जो कि मुंबई में है, उनके द्वारा इस पनडुब्बी का जो है परीक्षण किया गया था। उन्होंने इसको, इसका, इसको डेवलप भी किया है। इसके बाद है शतरंज टूर्नामेंट टाटा स्टील चैलेंजर्स 2022 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा अर्जुन एरिगेसी के द्वारा ये जो खिताब है वो जीता गया है। ये भारतीय ग्रैंड मास्टर भी रही हैं और इनके द्वारा ये शतरंज का टूर्नामेंट जीता गया। इसके बाद है विश्व इस्पात संगठन द्वारा जारी दी गई, जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो राइट आंसर इज चीन इज़ द करेक्ट आंसर. तो फ्रेंड जो चीन है ना, ये विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश है और ये किसके अकॉर्डिंग है? तो अभी इस्पात संगठन के द्वारा जो है ये जानकारी दी गई है उसके अकॉर्डिंग है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है देखिए, तोरगिया महोत्सव 2022 ये कहाँ मनाया गया है? तो ये जो महोत्सव है फ्रेंड्स ये मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। तो अरुणाचल प्रदेश में जो मोनपा आदिवासी हैं उन समुदायों के द्वारा तीन दिन तक ये तोरगिया महोत्सव मनाया जाता है। तो याद रखेंगे स्टेट का नाम क्या है? अरुणाचल प्रदेश। अगला है 2 फरवरी 2022 में देश की पहली स्वास्थ्य मंत्री अमृत कौर की कौन सी जयंती मनाई गई? आंसर इज 133वीं जयंती इनकी मनाई गई है। तो ये देश की पहली स्वास्थ्य मंत्री थी। इनका जन्म 2 फरवरी 1889 को हुआ था पंजाब में। तो देश में देश में जो हमारे एम्स हॉस्पिटल है ना, उनको बनवाने में इनकी बहुत ज़्यादा भूमिका रही है। तो इनकी जो जयंती मनाई गई है वो 133वीं नंबर की मनाई गई।
तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इसके बाद है भारत की नई लेखा महानियंत्रक कौन बनी है? आंसर is Sonali Singh ji को अपॉइंट किया गया। इसके बाद है चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी द्वारा जारी वार्षिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार भारत में अब कितने प्रतिशत घासों का हिस्सा चिल्का झील में है? करेक्ट आंसर इज 33%। तो ये किसके अकॉर्डिंग है? ये चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी के अकॉर्डिंग बताया गया है। अगला क्वेश्चन है देखिए, 24वें शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 का आयोजन कहाँ शुरू होगा? तो ये कहाँ पे शुरू हुआ? ये होगा बीजिंग चाइना में। ठीक है, तो 24वें नंबर का है, ये भी आपको ध्यान रखना है और बीजिंग चाइना में जो है वो इसकी शुरुआत की जाएगी। देख लीजिए इसका जो मोटो है वो है एक साझे भविष्य के लिए एक साथ, और इसका जो तेईसवां संस्करण हुआ था ये 2018 में दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग में आयोजन इसका किया गया था। तो पिछले एडिशन के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन ध्यान रखें। वैसे ओलंपिक खेल जो होते हैं ये कितने वर्ष के अंतराल पे होते हैं? याद रखेंगे ये 4 वर्ष के अंतराल पर किए जाते हैं। अगला है विश्व कैंसर दिवस 2022 ये कब मनाया गया? ये मनाया गया है 4 फरवरी को। अब इंपॉर्टेंट इसके बारे में देखिए, सबसे पहले है इसकी theme close the care gap, ये इसकी थीम ध्यान रखेंगे। और कैंसर के प्रति जागरूकता फैलाना ही इसका मेन उद्देश्य है कि कैंसर की कैसे शुरुआती अवस्था में पहचान कर सकते हैं, किस तरीके से उसे काबू कर सकते हैं, इसके बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है। अगला क्वेश्चन है ग्रामीण क्षेत्र की सफाई स्वच्छता के लिए क्लैप अभियान को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया? क्लैप का मतलब है क्लीन आंध्र प्रदेश जगन्ना स्वच्छ संकल्प प्रोग्राम। तो अब आप समझ ही गए होंगे इसके फुल फॉर्म से, आंध्र प्रदेश की सरकार ने इसे शुरू किया है। तो आंध्र प्रदेश की सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों की सफाई स्वच्छता की स्थिति में सुधार और सार्वजनिक भागीदारी के लिए इस अभियान को शुरू किया जिसका नाम है क्लैप। अगला है भारतीय दिवाला एवं ऋण शोधन अक्षमता बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बनी हैं? आंसर हो जाएगा रवि मित्तल। इसके बाद है Laureus world breakthrough of the year award पुरस्कार के लिए किस भारतीय खिलाड़ी का नाम नामांकित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो नीरज चोपड़ा का नाम इसमें दिया गया है जिनका संबंध है भाला फेंक से और इन्होंने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद है ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट ने किस भारतीय बीमा कंपनी को सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड में 10वां स्थान मिला है? तो ये जो 10वां स्थान है ना, ये मिला है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जो कि भारत की ही है, जिसे हम कहते हैं एल आई सी, और इसकी स्थापना हुई थी 1956 में। इसका हेडक्वार्टर अगर पूछ लें तो मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, इसे मिला है 10वां स्थान। अगला है अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस, ये कब मनाया गया है? तो ये मनाया जाता है फ्रेंड्स 4 फरवरी को, और इसकी अगर थीम की बात करें तो है ह्यूमन फ्रेटर्निटी इन एक्शन। तो थीम भी इंपॉर्टेंट होती है डेज की, ये एग्जाम में पूछ ली जाती है।
इसके बाद है February 2022 में एक बुक अभी लॉन्च हुई है द क्लास ऑफ 2006। ये बुक को लिखा किसने है? ये बुक लिखी है आकाश कंसल के द्वारा इस बुक को लिखा गया। इसके बाद है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नए अध्यक्ष कौन बनी हैं? आंसर हो जाएगा एम जगदीश कुमार को अपॉइंट किया गया। एम जगदीश कुमार देखिए डीपी सिंह का स्थान लेंगे। और वहीं बात करें अगर हम यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की, तो इसकी स्थापना 1956 में हुई और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। इसके बाद है देश के तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये तीसरे नंबर का बॉर्डर हाट है और इसका जो उद्घाटन है वो त्रिपुरा राज्य में किया गया। अगला है प्री प्राइमरी छात्रों के लिए खुले मैदान में कक्षाएं आयोजित करने के लिए पराई शिक्षालय का को कौन से राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? तो ये जो एक तरीके का आप इसको अभियान ही कह लीजिए, इसको पश्चिम बंगाल की सरकार ने शुरू किया है। और इसके तहत देखो एक से लेके पाँच तक की जो प्रारंभिक शिक्षा है उसको प्रदान करने के लिए परियोजना में जो शिक्षक हैं और जो प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक हैं वो इसमें शामिल होंगे। कोविड के टाइम पे, कोविड महामारी के टाइम पे स्कूल जाने वाले बच्चे जो हैं वो देखिए स्कूल में बाधा हुई क्योंकि स्कूल वगैरह सब क्लोज़ हुए, तो इसी को देखते हुए पश्चिम बंगाल की सरकार ने इस योजना को शुरू किया। अगला है गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी चुना गया है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश की झांकी को मिला है सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड। वहीं पॉपुलर चॉइस कैटेगरी में महाराष्ट्र की झांकी को सबसे हाईएस्ट पर चुना गया है। ये आपको दोनों ध्यान रखनी है। अगला question, ICC spirit of cricket award 2021 किस क्रिकेटर ने जीता है? तो ये किस क्रिकेटर ने जीता है? आंसर हो जाएगा डेरियल मिशेल, जो कि न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर हैं, उनके द्वारा ही ये जो अवार्ड है वो जीता गया। अगला है भारत का पहला अन्य क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय किसे घोषित किया गया है? तो भारत का पहला OECM घोषित किया गया है अरावली जैव विविधता पार्क, जो कि है गुरुग्राम में, इसे घोषित किया गया है। बात करते हैं कि OECM क्या होता है, यानी other effective area based conservation measure. ये देखिए United Union for Conservation of Nature के द्वारा जारी किया गया एक टैग होता है जो समृद्ध जैव विविधता के क्षेत्रों पर राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्यों जैसे संरक्षित क्षेत्रों के बाहर प्रभावी इन सीटू संरक्षण के लिए प्रदान किया जाता है। तो ये प्रदान किया है अरावली को। इसके बाद है भारत के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर परम प्रवेगा को कौन से राष्ट्रीय संस्थान में स्थापित किया गया? तो इसे स्थापित किया है भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में इसे स्थापित किया गया।
अगला है भूमिहीन मजदूरों के लिए राजीव गांधी ग्रामीण कृषि मजदूर न्याय योजना को किस राज्य में शुरू किया गया है? तो फ्रेंड्स इस योजना को छत्तीसगढ़ राज्य के द्वारा शुरू किया गया है, तो याद रखेंगे छत्तीसगढ़। इसके बाद है संस्कृति, शांति और अहिंसा को बढ़ावा देने के लिए वर्ल्ड इंटरफेथ हार्मनी वीक ये कब से कब तक मनाया गया? फ्रेंड्स ये एक से लेकर सात फरवरी तक ये जो वीक है वो मनाया गया है और इसकी जो मनाने का मेन उद्देश्य यही है संस्कृति, शांति और अहिंसा को बढ़ावा देना। इसकी जो थीम रही वो है faith and spiritual leadership to combat stigma and conflict during pandemic recovery, ये रही इस बार की थीम। अगला है भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा की लघु जीवनी पर लिखी पुस्तक गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के लेखक कौन है? तो ये नीरज चोपड़ा जी के बारे में लिखा गया है इस बुक में पूरा, और इस बुक को लिखा है नवदीप सिंह गिल के द्वारा इस बुक को लिखा गया। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी एनसीईआरटी के नए निदेशक कौन बनी हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दिनेश प्रसाद सकलानी जी बने हैं एनसीईआरटी के नए निदेशक, इनको अपॉइंट किया गया। इसके बाद है इंडिया प्रेस फ्रीडम 2021 की रिपोर्ट के अनुसार पत्रकारों पर सबसे ज़्यादा हमले किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हुए हैं? तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में सबसे ज़्यादा हमले हुए हैं और 25 यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पे है और तीसरे पे है मध्य प्रदेश। इसे जारी किसने किया? तो ये जो रिपोर्ट है इसे rights and risk analysis group ने जारी किया है, जिसका मुख्यालय है न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है भारतीय सेना ने कॉन्कर्स एम एंटी टैंक मिसाइलों के निर्माण और आपूर्ति के लिए किस भारतीय कंपनी के साथ में इकतीस सौ इकतीस पॉइंट एट टू करोड़ रुपए में समझौता किया है? तो ये समझौता देखिए किया है भारतीय डायनामिक्स लिमिटेड के साथ में। तो याद रखेंगे, वैसे अमाउंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट किसके साथ किया गया है ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है इंडिगो एयरलाइन के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो right answer is Rahul Bhatia. तो राहुल भाटिया बने हैं इंडिगो के नए प्रबंध निदेशक। अच्छा, इंडिगो की स्थापना कब हुई? 2006 में, और इसका जो मुख्यालय है वो ध्यान रखेंगे गुरुग्राम में इसका मुख्यालय है। यहाँ देख सकते हैं इसके सीईओ हैं रोनोजॉय दत्ता और इसके संस्थापक हैं राहुल भाटिया और राकेश गंगवाल। अगला है 6 फरवरी 2022 को प्रसिद्ध गायिका लता मंगेशकर जी का 92 वर्ष की आयु में निधन हो गया। इन्हें किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर हो जाएगा 2001 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इन्हें अन्य पुरस्कार भी काफ़ी मिले हैं, जैसे पद्म भूषण इन्हें 1969 में मिला, पद्म विभूषण 1999, भारत रत्न 2001, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला 1989 में, महाराष्ट्र भूषण है इन्हें मिला 1997 में, और कुछ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जैसे उन्नीस सौ बहत्तर, चौहत्तर, उन्नीस सौ नब्बे के भी इनको मिले हैं।
इसके बाद है किस देश के साथ खेलकर भारतीय क्रिकेट टीम ने 1000 वनडे मैच खेलने वाली पहली विश्व की टीम ये बन गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए वेस्ट इंडीज़ के साथ भारत ने जो है ये खेल खेलकर 1000 वनडे मैच अपने पूरे करे। अगला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 11वीं सदी के भक्त संत श्री रामानुजाचार्य जी की 216 फीट ऊंची मूर्ति स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, इस जो ये मूर्ति है ना, इनका नाम स्टैचू ऑफ इक्वालिटी दिया है। इसका उद्घाटन कहाँ पे किया है? तो हैदराबाद में इसका उद्घाटन किया गया। अच्छा, किसने किया अगर ऐसे पूछ लें तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया। अगला है अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा भारत ने जो है ये खिताब जीता है और इसमें भारत ने फाइनल में इंग्लैंड को चार विकेट से हराया। इसके साथ भारत ने पांचवीं बार अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप का खिताब जीता है। इसका आयोजन हुआ था एंटीगुआ वेस्ट इंडीज़ में और देखिए भारत ने पांच बार जीत लिए, तो 2000 में, 2008, 12, 18 और 2022 में भारत ने अंडर 19 विश्व जो वर्ल्ड कप है इसका खिताब जीता। इसके बाद है centre for monitoring Indian Indian economy की रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2022 में भारत में बेरोजगारी दर कितनी दर्ज करी गई है? तो 6.57% की जो बेरोजगारी दर है वो रिपोर्ट करी गई, दर्ज करी गई है। अगर हम कम बेरोजगारी में देखें तो तेलंगाना है जहाँ पे 0.7% है, फिर गुजरात, मेघालय। वहीं अगर हम उच्चतम बेरोजगारी में देखें कि कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी दर है, राज्य है हरियाणा, जहाँ पे 23.4% जो है बेरोजगारी दर जो है दर्ज करी गई। इसके बाद है देश की सबसे बड़ी वाहन निर्माता कंपनी सुजुकी मोटर ने सुजुकी इनोवेशन सेंटर स्थापित करने के लिए किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के साथ समझौता किया है? तो किसके साथ किया है? आईआईटी हैदराबाद के साथ ये जो समझौता है वो किया गया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने फर्स्ट वीक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया है। Thank you so much for watching this video.